नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के आज की इस नई अपडेट में। फ्रेंड्स, रोजाना की तरह हम फिर से आप सभी लोगों के लिए एयरलाइंस और ट्रैवल से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की खबरों को लेकर आ चुके हैं। पहली बड़ी खबर की जानकारी ले लेंगे जो कि एयर इंडिया से सामने आ रही है। आपको बताना चाहेंगे कि इस समय एयर इंडिया के पायलट्स की तारीफ पूरी दुनिया में की जा रही है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर लंदन के हीथ्रो एयरपोर्ट पर ख़राब मौसम में भी एयर इंडिया के पायलट्स ने सक्सेसफुली फ़्लाइट्स को लैंड करा दिया, जिसको देखते हुए इस समय दुनिया भर के कई मीडिया चैनल्स में एयर इंडिया के पायलट्स की तारीफ़ की जा रही है। आपको बता दें कि इस समय लंदन के हीथ्रो एयरपोर्ट पर ख़राब मौसम के चलते कई सारी फ़्लाइटें या तो देरी से ऑपरेट हो रही है और या फिर कई सारी फ़्लाइटों को यहाँ पर कैंसिल किया जा चुका है। लेकिन इन सब के बावजूद भी एयर इंडिया के पायलट्स के द्वारा सक्सेसफुल लैंडिंग यहाँ पर लंदन के हीथ्रो एयरपोर्ट पर करा दी गई। इन सब के अलावा ख़राब मौसम के चलते नीदरलैंड में भी कई सारी फ़्लाइटों को कैंसिल किया गया है। फ्रेंड्स, अगली खबर यहाँ पर यूक्रेन को लेकर जान लेते हैं। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि इस समय यूक्रेन में हालात सामान्य नहीं हैं और रसिया किसी भी समय यूक्रेन पर हमला कर सकता है, लेकिन इन सब के बावजूद भी एयर इंडिया के द्वारा यूक्रेन के लिए कुछ एडिशनल फ़्लाइटें ऑपरेट की जा रही है, जिसकी जानकारी हमने आपको कल के वीडियो में दे दी थी। लेकिन अभी जो यहाँ पर खबर सामने आ रही है उसके अनुसार दुनिया भर की कई सारी एयरलाइंस कंपनियां इस समय अपनी फ़्लाइटों को कैंसिल कर रही है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर लुफ्थांसा एयरलाइंस भी अब सोमवार से अपनी सभी फ़्लाइटों को यूक्रेन के लिए कैंसिल कर रही है। यहाँ पर यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडेन की तरफ से फिर दोबारा से बताया गया है कि रसिया किसी भी समय यूक्रेन पर हमला कर सकता है। फ्रेंड्स, अगली खबर के अनुसार दुनिया भर में जैसे जैसे ओमिक्रॉन के केसेस में गिरावट देखी जा रही है, वैसे वैसे फिर दोबारा से सभी लोग ट्रैवल करना शुरू कर रहे हैं। एक डेटा के अनुसार यहाँ पर पता लगा है कि अब दुनिया भर के जितने भी होटल्स हैं, अब उन सभी होटल्स में पैसेंजर जो हैं चेक इन करना शुरू कर रहे हैं। और बताया जा रहा है कि ट्रैवल इंडस्ट्री अगले एक महीने में फिर दोबारा से अपनी पुरानी कैपेसिटी पर लौट आएगी। एक और ख़बर यहाँ पर बहरीन को लेकर जान लेते हैं। जो लोग भी बहरीन के लिए ट्रैवल करना चाहते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी खबर सामने आ चुकी है, क्योंकि बहरीन की गवर्नमेंट के द्वारा अब कोरोना वायरस टेस्ट और Quarantine इन दोनों नियमों को पूरी तरीके से हटाया जा रहा है। इसके अलावा फ्रेंड्स, एक और ख़बर यहाँ पर वियतनाम को लेकर जान लेते हैं। जो लोग भी वियतनाम के लिए ट्रैवल करके जाना चाहते हैं उन सभी लोगों के लिए वियतनाम की गवर्नमेंट के द्वारा Quarantine का नियम केवल एक दिन का रखा गया है। यानी कि अब जो लोग भी वियतनाम के लिए ट्रैवल करेंगे उनका केवल एक दिन का Quarantine होगा। उस एक दिन में आपका कोरोना वायरस का जांच किया जाएगा और यदि आपका रिपोर्ट नेगेटिव आएगा तो आपका Quarantine ख़त्म कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ वियतनाम की गवर्नमेंट ने यह भी बोला है कि सभी लोग जो लोग भी वियतनाम में ट्रैवल करके आएंगे उनके पास ट्रैवल इंश्योरेंस होना ज़रूरी है, जो कि कम से कम टेन थाउजेंड डॉलर का होना चाहिए और उसमें कोरोना वायरस आपका कवर होना चाहिए।
आपको बता दें कि वियतनाम की गवर्नमेंट के द्वारा 15 मार्च से सभी लोगों के लिए अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को ओपन कर दिया गया है। जो लोग भी वियतनाम घूमने के लिए जाना चाहते हैं वो सभी लोग 15 मार्च के बाद ट्रैवल कर पाएंगे। फ्रेंड्स, एक और ख़बर यहाँ पर कुवैत को लेकर भी जान लेते हैं। जो लोग कुवैत के लिए ट्रैवल करके जाना चाहते हैं उन सभी लोगों के लिए 20 फरवरी से एक नया नियम लागू हो गया है। इस नए नियम के तहत अब जो लोग भी फुली वैक्सीनेटेड हैं उन सभी लोगों को कुवैत में जाने से पहले या फिर कुवैत में जाने के बाद कोरोना वायरस का नेगेटिव रिपोर्ट एप्लीकेबल नहीं है। लेकिन यहाँ पर यह भी बताया गया है कि यदि आप फुली वैक्सीनेटेड नहीं हैं या फिर आप पार्शियल वैक्सीनेटेड हैं तो ऐसे हालात में आपके लिए कोरोना वायरस का नेगेटिव रिपोर्ट कंपलसरी रखा गया है। आपको बता दें कि इस लिस्ट में छोटे बच्चों को शामिल नहीं किया गया है, जिनकी भी उम्र 16 साल से कम है उन सभी लोगों को यहाँ पर ये नियम जो है एप्लीकेबल नहीं किया जाएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर फाइनली कुवैत की गवर्नमेंट की तरफ से भी अच्छी खबर सामने आ चुकी है। जो लोग भी कुवैत के लिए ट्रैवल करके जाना चाहते हैं वो सभी लोग 20 फरवरी से इस नए नियमों के तहत ट्रैवल कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं और एक और ख़बर यहाँ पर दुबई जाने वाले लोगों को लेकर जान लेते हैं। जो लोग भी दुबई या फिर यूएई के लिए ट्रैवल करके जाना चाहते हैं और यदि वो कोलकाता एयरपोर्ट से ट्रैवल करते हैं तो अब उनके लिए रैपिड कोरोना वायरस टेस्ट जो कि फ़्लाइट में बैठने से छः घंटे पहले लेना पड़ता है, अब उस टेस्ट को हटा दिया गया है। अब आपको केवल अपने साथ रैपिड पीसीआर टेस्ट लेकर ट्रैवल करना पड़ेगा, जो कि आपका 48 घंटे से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ये जो नियम है ये नियम फ़िलहाल के लिए कोलकाता एयरपोर्ट से ट्रैवल करने वाले लोगों के लिए ही लागू किया गया है। यदि आप भारत के किसी अन्य एयरपोर्ट से ट्रैवल करते हैं तो फिर आपके पास कोरोना वायरस का पीसीआर टेस्ट और रैपिड पीसीआर टेस्ट दोनों होना ज़रूरी है। लेकिन यदि आप कोलकाता एयरपोर्ट से ट्रैवल करते हैं तो ऐसे हालात में आपको रैपिड पीसीआर टेस्ट से छूट दी गई है। फ्रेंड्स, इसको लेकर अभी तक ज़्यादा जानकारी सामने नहीं आ पाई है कि ये जो छूट है केवल कोलकाता से ही ट्रैवल करने वाले लोगों के लिए ये नियम क्यों लागू किया गया है और बाकी एयरपोर्ट से ट्रैवल करने वाले लोगों के लिए क्यों नहीं लागू किया गया। फिलहाल के लिए अच्छी खबर यह है कि यदि आप कोलकाता एयरपोर्ट से ट्रैवल करेंगे तो फिर आपको रैपिड पीसीआर टेस्ट एप्लीकेबल नहीं है। फ्रेंड्स, एक और ख़बर यहाँ पर मुंबई एयरपोर्ट से सामने आ रही है। आपको बताना चाहेंगे कि एक 21 साल का लड़का मुंबई एयरपोर्ट के बाउंड्री वॉल को जंप करके वो अंदर घुसा है, जिसके बाद उसकी गिरफ्तारी की गई है। आपको बता दें कि ये जो घटना है तकरीबन 12 बजे की है और जैसे ही इसने बाउंड्री को जंप किया वैसे ही पुलिस अधिकारियों ने इसको गिरफ्तार कर लिया है और फिलहाल के लिए ये अभी पुलिस की कस्टडी में है। फ्रेंड्स, एक और ख़बर यहाँ पर मलेशिया को लेकर जान लेते हैं। बहुत सारे लोग मलेशिया को लेकर सवाल पूछ रहे थे। सो यहाँ पर एयर इंडिया एक्सप्रेस की तरफ से मलेशिया को ऑपरेट होने वाली फ़्लाइटों की शेड्यूल लिस्ट जारी कर दी गई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जहाँ पर बताया गया है कि दिल्ली से, त्रिची से, इसके अलावा चेन्नई, कोची, हैदराबाद, मुंबई, इन सभी लोकेशन से यहाँ पर एयर इंडिया एक्सप्रेस अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट करने वाली है। सो यदि आप मलेशिया के लिए ट्रैवल करके जाना चाहते हैं तो आप एयर इंडिया एक्सप्रेस के माध्यम से ट्रैवल करके जा सकते हैं।
फ्रेंड्स, एक और ख़बर यहाँ पर थाईलैंड को लेकर भी जान लेते हैं। सो थाईलैंड की गवर्नमेंट अब कोरोना वायरस टेस्ट के नियम को ख़त्म करने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, जैसे जैसे दुनिया के सभी देश अपने यहाँ पर कोरोना वायरस टेस्टिंग के नियम को ख़त्म कर रहे हैं, सो अब थाईलैंड की गवर्नमेंट भी इस नियम को ख़त्म करने जा रही है। फिलहाल के लिए अभी इसके ऊपर डिस्कशन चल रहा है और आगे आने वाले एक सप्ताह में यहाँ पर थाईलैंड की गवर्नमेंट इसके ऊपर डिसीजन ले लेगी और उम्मीद है कि जो लोग भी अब थाईलैंड के लिए ट्रैवल करके जाएंगे और यदि वो फुली वैक्सीनेटेड हैं तो उनको थाईलैंड में जाने के बाद फिर दोबारा से कोरोना वायरस का टेस्ट नहीं कराना पड़ेगा। इन सब के अलावा फ्रेंड्स, यहाँ पर कई सारे लोगों के सवाल आ रहे हैं कि भारत सरकार ने कौन-कौन सी वैक्सीन का अप्रूवल दिया हुआ है। सो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि भारत सरकार ने यहाँ पर कोई भी वैक्सीन को लेकर जानकारी नहीं दी है कि आपको ये वैक्सीन लगी हुई होनी चाहिए या फिर आपको ये वैक्सीन नहीं लगवानी है। आपको बता दें कि भारत सरकार के द्वारा दुनिया के बयासी देशों की लिस्ट जारी की गई है। यदि आप इन बयासी देशों से ट्रैवल करके आते हैं और इन बयासी देशों से आपने वैक्सीन लगवाया हुआ है, सो भारत में आने के बाद आपका वो वैक्सीन सर्टिफिकेट मान्य होगा और आप उस वैक्सीन सर्टिफिकेट के आधार पर ट्रैवल करके आ सकते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको इसके बारे में जानकारी मिल चुकी होगी। यदि आप इन बयासी देशों से ट्रैवल करके भारत में आते हैं और आप फुली वैक्सीनेटेड हैं तो भारत में आने के बाद आपका कोरोना वायरस का टेस्ट नहीं किया जाएगा और आपका वैक्सीन सर्टिफिकेट भारत में आने के बाद पूरी तरीके से मान्य होगा। लेकिन यदि आप उन बयासी देशों के अलावा किसी और देश से ट्रैवल करके आते हैं तो फिर उस वैक्सीन का यहाँ पर मान्यता भारत सरकार ने नहीं दिया है। यदि आप बयासी देशों की लिस्ट जानना चाहते हैं तो उसका लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे कि ये बयासी देश कौन-कौन से हैं जिनको भारत सरकार ने लिस्ट में शामिल किया हुआ है। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की एयरलाइंस और ट्रैवल से जुड़ी हुई कुछ बेहद ज़रूरी और काम की अपडेट। वीडियो यदि आपको अच्छी लग रही है, काम की लगती है, सो इसको लाइक करने के साथ साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट समय पर मिलती रहे।